जय भीम साथियों, आइए होली के बारे में कुछ समझते हैं कि होली क्यों मनाई जाती है, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई और इसका रीज़न क्या है मनाने का। होली त्यौहार मनाते तो आप भी हैं, हम भी मनाते हैं, सब लोग मनाते हैं, लेकिन इसके रीज़न को समझते हैं क्यों मनाई जाती है। जो रीज़न आपसे हमेशा छुपाया जाता है, जो ये ब्राह्मणवादी व्यवस्था, ये ब्राह्मणवादी लोग हमेशा आपसे छुपाते हैं और हमारे बहुजन समाज को बताना नहीं चाहते हैं। prahlad जो था, prahlad के पिता का नाम था हिरणाकश्यप, ठीक है। पिता के एक भाई का नाम था हिरण्याक्ष। हिरणाकश्यप हरिद्रोही जिला, हरिद्रोही यानी कि भगवान को ना मानने वाले लोग, वर्तमान समय में उसको हरदोई कहते हैं। हरदोई ज़िले का राजा था और हिरणाकश्यप के भाई हिरण्याक्ष थे। वो हिरण्याक्ष ने आर्यों को बुरी तरह पराजित किया था। एक विष्णु नामक आर्य को पराजित किया था और पूरी आर्यों की संपत्ति अपने कब्जे में ले ली थी और उन्हीं आर्यों ने उनको धोखे से विष्णु नामक आर्य ने मार दिया। तो हिरणाकश्यप था, हिरणाकश्यप का बेटा था prahlad और आर्य अपने इस बदले की भावना से prahlad को उन्होंने नशेड़ी और गंजेड़ी बना दिया। एक्चुअली जो हिरणाकश्यप था उसके बेटे के पढ़ने के लिए पहले आप तो जानते हैं स्कूल कॉलेज तो होते नहीं थे, तो पहले गुरुकुल हुआ करते थे जिसमें ब्राह्मण या आर्य लोग पढ़ाया करते थे। तो उसने वो अपने बेटे को गुरुकुल भेजता था और वहाँ पे आपने सुना होगा नारद मुनि, नारद मुनि हमेशा नारद नारद वो कुछ बजाते घूमते हैं। तो वो जो नारद मुनि था बहुत दुष्ट था। वो नारद मुनि ने उसको, prahlad को भड़काया उसके परिवार के खिलाफ और मांस, मंदिरा और गांजा भांग का सेवन करा करके उसको पक्का नशेड़ी बना दिया prahlad को। और वो अपने आर्यों के साथ ही, नशेड़ी लोगों के साथ ही उनकी मंडली में बाहर ही रहने लगा, घर बहुत कम जाता था। और उसके दिमाग में देवी देवताओं का ऐसा जाल भर दिया आर्यों ने कि उसका जो पिता था हिरणाकश्यप, वो तो देवी देवताओं को मानता नहीं था और उसकी विचारधारा थी जो बुद्धिस्ट विचारधारा थी, बौद्ध धर्म में विश्वास रखता था हिरणाकश्यप। तो जो prahlad था, prahlad में और हिरणाकश्यप में आपसी मतभेद होने लगे। उनकी बातें एक दूसरे को जमती नहीं थी, क्योंकि आपको तो पता है बौद्ध धर्म वास्तविकता पे बिलीव करता है। पहले जानो, देखो, जानो, मानो, उसके बाद में उस पर बिलीव करो। और जो आर्य धर्म है, पहले ब्राह्मणी धर्म था, पहले जातियाँ नहीं बनी थी, तो ब्राह्मणी धर्म था, तो ये काल्पनिक चीज़ों को बनाता था हमारे लोगों को, हमारे समाज को गुमराह करने के लिए, ताकि इनको फंसा करके इनको अपने जाल में जकड़ करके रखा जा सके।
तो हिरणाकश्यप का जो लड़का था prahlad, वो अपने मित्र मंडली में बाहर ही रहने लगा था ज़्यादातर। और जो उसकी हिरणाकश्यप की बहन थी जिसका नाम था होलिका, वो होलिका अपने भतीजे से बहुत मोह करती थी। मतलब लगाव तो होता ही है, फैमिली मेम्बर कोई होता है तो होलिका को भी मोह था। और उसकी prahlad की जो माँ थी वो भी, उसको भी बहुत मोह था अपने बेटे से। लेकिन हिरणाकश्यप के मना करने के बावजूद भी उसकी माँ ने खाना भेजा prahlad के लिए होलिका के द्वारा, होलिका के हाथों। होलिका खाना लेके गई तो वो तो नशे में मस्त था prahlad, तो उसे तो कुछ पता नहीं चला। और जो आर्य थे वहाँ पे, जो गुरुकुल में पढ़ा रहे थे, उन्होंने नकाब पोत करके, नकाब लगा करके और काला कालिक पोत करके उसके साथ दुर्व्यवहार किया होलिका के साथ, ताकि वो उनको पहचान ना सके। उसके साथ शोषण किया, उसका बलात्कार किया, उसका रेप किया होलिका बहन का। और होलिका बहन ने बोला कि मैं अपने भाई को बता दूंगी, हिरणाकश्यप को। होलिका बहन ने सबको पहचान लिया। तो उन लोगों ने होलिका को जला दिया, वहीं पे मार दिया। और बाद में जब हिरणाकश्यप को इस बात का पता चला तो हिरणाकश्यप ने उन बलात्कारियों को, उन हत्यारोपियों को, हत्या के आरोपियों को ढूंढ करके उनके मुंह पे कालिक पोत करके और तलवार से, चाकू से उनके माथे पर निशान बना करके उनको पूरे शहर में घुमाया। और लोगों ने उनके ऊपर कीचड़, ईंट, पत्थर फेंके, कीचड़ फेंका, जिसको आज हम लोग भी उसी रूप में मनाते हैं। एक दूसरे के ऊपर कीचड़ फेंकते हैं, एक दूसरे के ऊपर रंग फेंकते हैं और उसी तरह से हम लोग खुशी में मनाते हैं। वास्तव में हम लोगों को ये चीज़ नहीं मनाना चाहिए जो इन लोगों ने स्टोरी प्रचलित की है कि होलिका prahlad को लेकर के गोद में लेकर के बैठी थी आग में, कोई भी अपने से आग में नहीं बैठेगा, ठीक है। और ऐसा भी नहीं हो सकता है कि अगर वो prahlad को गोद में लेकर के बैठती तो prahlad बच जाता और होलिका मर जाती। मरते तो दोनों, क्योंकि साइंटिफिकली ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, साइंटिफिकली ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। और इन लोगों ने गलत स्टोरी प्रचलित की है ताकि इनके जो देवी देवताओं का जो सम्मान है वो बरकरार रहे। इन्होंने प्रचलित किया कि होलिका धर्म विरोधी थी और उसको prahlad को ये लोग मारना चाहते थे क्योंकि वो देवी देवताओं के भक्ति करता था, और देवी देवताओं ने prahlad को बचा लिया और होलिका भस्म हो गई। जबकि ये चीज़ बिल्कुल गलत है। इन्होंने होलिका का रेप किया, बलात्कार किया और उसकी हत्या कर दी। और उसके बाद इनके ऊपर कालिक पोत करके इनको पूरे शहर में घुमाया गया, इनके ऊपर तलवार से, चाकू से निशान भी बनाया गया। और जिसको आज हम लोग अबीर बोलते हैं ना, अबीर लगाते हैं एक दूसरे को और रंग लगाते हैं खुशी में, तो अबीर माने होता है कायर, ठीक है। वो लोग कायर हैं जो अबीर लगाते हैं। आप हमें अबीर लगाते हैं, हम आपको अबीर लगाते हैं, खुशी मनाते हैं। आपको शर्म आनी चाहिए कि अपनी बहन की, और रिश्ते में हमारी बहन होलिका बहन है और बुआ भी है, तो अपनी बहन के, अपने बुआ के हत्या पर और रेप पर आप खुशी मनाते हो, आप जश्न मनाते हो, एक दूसरे को रंग लगाते हो, इस चीज़ पे आपको शर्म आनी चाहिए। तो आज से ही इस चीज़ को बंद करो और होली का जो त्यौहार है इसको होलिका शहादत दिवस के नाम से मनाओ। पहली बात, त्यौहार अपने जो होते हैं अपने त्यौहार नहीं होते हैं, अपने पर्व होते हैं, अपने जो भी उत्सव होते हैं, महोत्सव होते हैं, अपने त्यौहार नहीं होते। त्यौहार यानी कि तुम्हारी, और हार मतलब पराजय, तुम्हारी पराजय। तो ये ब्राह्मणों ने इस शब्द इस्तेमाल किया था मूल निवासियों के खिलाफ। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे और जल्द से जल्द फॉलो कर लें, हर जगह मुझसे जुड़ जाएं। ट्विटर पे बलिदान एस बौद्ध, फेसबुक पे भी फेसबुक पेज है बलिदान सिंह बौद्ध, कहीं पे भी सर्च करेंगे पूरी डिटेल मिल जाएगी। राष्ट्रीय महासचिव national and international Buddhist society, जिला उपाध्यक्ष भीम आर्मी, शाहजहाँपुर, उत्तर प्रदेश। तो साथियों, ज़्यादा से ज़्यादा पोस्ट को शेयर कीजिए ताकि होली आने से पहले हमारा समाज इस सच्चाई को जान सके और जागरूक हो सके। तो आज से होलिका बहन की मृत्यु पर होली का त्यौहार मनाना बंद कीजिए। ये कायरता की निशानी है। अपनी बहन की हत्या पर, अपने बहन के रेप पर हम खुशियाँ मना रहे हैं। इस चीज़ को बिल्कुल बंद कीजिए और हम इसको होलिका शहादत दिवस के नाम से मनाएंगे और होलिका बहन को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। ठीक है।